Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग आ, अपना नया टॉपिक, यानी कि जो हम लोग पढ़ रहे थे musculoskeletal disorder, है ना, pharmacotherapeutics में, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं आज osteoarthritis. उम्मीद कर रहा हूं इससे पहले वाला लेक्चर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा, क्योंकि दोनों ही प्रॉब्लम जॉइंट्स की हैं, लेकिन एक इम्यून सिस्टम की वजह से होती है और ये अपनी जर्नल जो वहाँ के लिगामेंट्स वगैरह होते हैं गड़बड़ हो जाते हैं उसकी वजह से होती है। तो आओ फटाफट देखते हैं इसको, कुछ खास नहीं है, जानते हो इसके बारे में। फिर कह रहा हूं मैं, pharmacotherapeutics में जितनी बीमारियां हैं उनके बारे में लगभग तुम जानते हो, लेकिन उसमें लिखना क्या है, क्या टर्म्स इस्तेमाल करने हैं, ये थोड़ा सा सीखना है, है ना। ऑलरेडी आप लोग समझदार हो, हम बस आपको गाइड कर रहे हैं यहां पर, है ना। यस, आप लोगों को पता है सारी बातें, बस आप भड़बड़ा जाते हो, है ना। आपको सब पता है कि हाँ ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। कुछ लोगों को वर्ड की प्रॉब्लम है, कुछ लोगों को मीनिंग की प्रॉब्लम है, कुछ लोगों को लिखना कैसे है इसकी दिक्कत है, पता सब है। चलो आ जाओ, osteoarthritis, ठीक है। अब हम सबको पता है ऑस्टियो मतलब क्या होता है, हड्डियां, और आर्थराइटिस, आइटिस, आइटिस मतलब क्या होता है, इन्फ्लेमेशन, कहीं स्वेलिंग आ रही है, पेन हो रहा है, उसको आइटिस बोल देते हैं एक तरह से। Also known as degenerative joint disorder या जॉइंट डिजीज। डीजनरेटिव मतलब कोई चीज जो धीरे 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 खराब हो रही है, डीजनरेटिव। जैसे कि मैं बोलूं कोई मकान ले लें, आज की डेट में एक मकान आपने बना दिया, ठीक है ना। मकान बनाने के बाद अगर आप उसको क्या नहीं करवाते हो, सपोज उसका आप समय समय पर रिपेयरिंग नहीं करा रहे हो, उसको आप समय समय पर रिपेयरिंग नहीं करा रहे हो, तो धीरे धीरे पचास सौ सालों में आप देखोगे जो मकान लगातार रिपेयर होते रहते हैं वो तो चकाचक बने हुए हैं, और जिसका रिपेयरिंग नहीं चल रही वो टूट फूट रहे हैं और धीरे धीरे डीजनरेट हो रहे हैं। That is called degenerative, धीरे धीरे खराब हो जाना। Is the most common types of arthritis, बहुत ही कॉमन है। क्यों? पूरी जिंदगी हम लोग घुटनों पे खासकर क्या लेते हैं, अपना वजन लिए घूमते रहते हैं। कुछ लोग जो, जो थोड़े से फैट हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं, उनको ज़्यादा दिक्कत रहती है खासकर, और जो लोग एथलीट वगैरह होते हैं वो तो लगातार घुटनों का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना। खैर, osteoarthritis is more likely to develop as people age. जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, एज होती है, उनमें जनरली क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, क्योंकि रिपेयर करने की क्षमता शरीर की कम हो जाती है। The changes in osteoarthritis usually occur slowly over many years. जो चेंजेस होते हैं वो धीरे धीरे कई सालों में आते हैं। दो यद्यपि there are occasional exception, तब भी यहाँ कुछ एक्सेप्शन है, जल्दी भी हो सकता है, ठीक है ना। इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन के बारे में बता चुका हूं मैं क्या होता है। And injury to the joints cause bony changes, चोट लग जाए या इन्फ्लेमेशन हो जाए, इसकी वजह से वहां पे कुछ बोन में चेंजेस होते हैं। डिटोरिएशन ऑफ टेंडन्स, लिगामेंट्स और टेंडन्स, समझते हो इसको अच्छे से, एचएपी में पढ़ा था हम लोगों ने, गुड। तो लिगामेंट्स और टेंडन्स क्या होते हैं, मसल टू बोन, जो मसल और बोन को आपस में जोड़ के रखते हैं। And ligaments And and a breakdown of cartilage, और इवन जो कार्टिलेज होते हैं, तो ये सारे टर्म्स कहां से आ रखे हैं हमारे H A P, human anatomy physiology से। तो उम्मीद कर रहा हूं ये सारे टर्म्स अगर क्लियर होंगे तो फटाफट चीजें कवर अप हो जाएंगी। नहीं क्लियर हैं तो पॉज करें यहाँ पर वीडियो को और इन मीनिंग्स को जाकर के एक बार देखें और समझें, ठीक है। तो इन सब चीजों में अभी बताऊंगा मैं ये सब चीजें क्या हैं। इन सब चीजों में क्या होता है, बदलाव आते हैं, डिटोरिएशन होते हैं, खराब होना शुरू होते हैं, रिजल्टिंग इन पेन, जिसकी वजह से पेन होता है, सूजन आती है, और deformity of the joint, joint की डिफॉर्मिटी हो जाती है। देखो कार्टिलेज, जैसे मैंने बताया था, जॉइंट हड्डियां हार्ड होती हैं, दो हड्डियां आपस में रगड़े नहीं, उसके लिए यहां पर एक स्मूथ कवरिंग होती है। कार्टिलेज कुछ ऐसा ही है जो मैं पहले बता चुका हूं, जैसे अपने कान की सॉफ्ट बोन होती है ना, इस टाइप से कार्टिलेज होते हैं, ठीक है। ये मिनिस्कस, मिनिस्कस का मतलब एक किनारा, नॉर्मल जॉइंट स्पेस, ये एक स्पेस होता है, यहाँ बीच में फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है। जॉइंट स्पेस धीरे धीरे क्या होता है, कम होता जा रहा है। यहाँ पर क्या रहता है, फ्लूइड रहता है, उस फ्लूइड की वजह से यहाँ पर क्या है, ग्रीसिंग सी रहती है, इसे हम साइनोवियल फ्लूइड भी कहते हैं, ठीक है ना। फिर यहाँ पर देखो खराब वाली कंडीशन दिखा रखी है, बोन्स में हल्के हल्के जैसे नहीं दाने टाइप से उठ गए हैं, बोन स्पर्स, कार्टिलेज खत्म हो गया, दो बोन आपस में फिर रगड़ने लगती है, चटपट की आवाज आती है, बड़ा क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है, पेन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो इससे पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था, पहले वाले जब जॉइंट की प्रॉब्लम थी, ठीक है ना, और एक जॉइंट की प्रॉब्लम ये, दोनों को कंपैरेटिव पढ़ना कोशिश करना, जब दोनों एक बार पढ़ लो फिर दोनों को एक बार कंपैरेटिव पढ़ना ज्यादा अच्छा रहेगा। There are two main types of arthritis, two main type है, एक है प्राइमरी। प्राइमरी का मतलब क्या होता है, most common generalised primary affect the, यहां पे क्या होगा, affect fingers, thumbs, spine, hips, knees and the great toe, जो अंगूठा होता है, ठीक है। सेकेंडरी में क्या होता है, occur with a pre existing joint abnormality including injury और ट्रॉमा। जॉइंट का कोई चोट लग गई है, यानी कि osteoarthritis वैसे होती नहीं, लेकिन क्योंकि कोई ट्रॉमा हो गया है, कोई चोट लग गई, कोई ट्रॉमा, ट्रॉमा मतलब समझते हो ना, ट्रॉमा क्या होता है, एक तरह का कोई चोट मान लो, ठीक है। सच एज रिपीटिटिव और स्पोर्ट्स रिलेटेड, लगातार आप घुटनों पर जोर दे रहे हो। इंफ्लामेटरी अर्थराइटिस सच एज, या पहले से ही कोई इंफ्लामेटरी अर्थराइटिस रही हो, सच एज रूमेटॉइड, जो रूमेटॉइड अर्थराइटिस है उस केस में भी osteoarthritis बन जाती है, जो हमने पहले पढ़ा था। सोरियाटिक और गाउट हो किसी को, ठीक है, इन्फेक्शियस अर्थराइटिस है, ये सब चीजें अगर पहले से हैं तो बाद में ये कन्वर्ट हो जाती है osteoarthritis में, यानी कि पहले से कोई प्रॉब्लम रही हो वो बाद में osteoarthritis में बदल जाए तो उसको हम लोग कहते हैं सेकेंडरी। और ये कुछ ना हो अपने आप हो जाए, पहले कोई प्रॉब्लम थी नहीं, तो उसको हम कहते हैं प्राइमरी। बात समझ में आ गई, क्लियर है? Now aetiology, aetiology हम सबको पता है, उम्र के हिसाब से होगा। जॉइंट स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटीज, एबनॉर्मेलिटीज मतलब जो चीज असामान्य हो जाए, जो हमारे जॉइंट्स हैं वो नॉर्मल नहीं रहेंगे। Genetic predisposition, genetic problem हो सकती है। Overloading joint owing to, joint के ऊपर ओवरलोडिंग कर रहे हैं, जैसे खासकर लेबर लोग करते हैं, हैवी हैवी वजन उठा रहे हैं, ठीक है। रिपीटिटिव इंपल्सेस लोडिंग बार बार कर रहे हैं, रिड्यूस न्यूरोमस्कुलर रिस्पॉन्सेस, ठीक है।
और abnormally directed forces. Abnormally directed forces मतलब कई बार आप क्या कर रहे हो, चढ़ाई चढ़ रहे हो, हाथ पैर मुड़ रहे हैं, आड़े तिरछे हो रहे हैं, तो ऊट ऊट पटांग तरीके से फोर्सेस लग रही हैं। नाउ अंडरलोडिंग जॉइंट होइंग, यानी कि आप अंडरलोडिंग काम ही नहीं कर रहे हो, पड़े रहते हो। इमोबिलाइजेशन, पड़े हो, कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे हो। लिमिटेड जॉइंट यूज, जॉइंट का कोई इस्तेमाल ही नहीं है, इधर से इधर चल रही है, उधर से इधर चल रही है। बहुत से आजकल यही तो हो गया है, आजकल की लाइफ में देखोगे अगर, जो लोग कहते हैं यार मैं तो कुछ काम भी नहीं किया, ऑफिस में बैठे बैठे काम कर रहे हो, टिक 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 टिक, उतर के नीचे आए, अपनी कार में बैठ गए, कार से घर पहुंच गए, घर में जाके सो गए, फिर सुबह उठे, मतलब कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे हो आप ज़्यादा, तो आपकी क्या है, इमोबिलाइजेशन हो गया, जॉइंट का यूज लिमिटेड हो गया, limited joint range of motion, आप बहुत ज़्यादा मोशन नहीं कर रहे हो। मोशन का मतलब क्या है, अब नॉर्मल जैसे हम लोग क्या करते हैं, अभी आप लोग ज़्यादातर मेडिकल स्टोर पर जाके बैठ जाओगे, क्या तो क्या करोगे, सवेरे आठ बजे शॉप खोल दोगे, शाम को दस ग्यारह बजे शॉप बंद कर दोगे, फिर आके बिस्तर पकड़ लोगे, कोई एक्टिविटी नहीं, यानी कि हल्की फुल्की रनिंग या जॉगिंग जो होनी चाहिए दस पंद्रह मिनट की, जिससे कि क्या है जॉइंट्स में एक खिंच वो बना रहा है, एक मोशन बना रहा है, वो नहीं रहता है। अंडरलोडिंग और ओवरलोडिंग और दोनों में प्रॉब्लम है। लिगामेंटस डैमेज, लिगामेंट डैमेज हो जाए, जॉइंट की इंजरी हो जाए, जॉइंट हाइपर मोबिलिटी, जॉइंट को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हो, एंडोक्राइन डिजीज जैसे कि डायबिटीज वगैरह है, ठीक है। तो इसमें से कोई भी <coughs> अपनी जो तुमको हो पसंद वही कॉज लिखेंगे, ठीक है ना। गाना याद आया, गुड। तो inflammatory disease, joint infection, metabolic disease, जो तुमको पसंद हो वही कॉज तुमको लिखने हैं जो आसानी से याद हो जाए। नाउ पैथोजेनेसिस, तो पैथोजेनेसिस में बात कर लें यहाँ पर, पैथोजेनेसिस थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा यहाँ पर, लेकिन थोड़ा समझने वाली बात है क्योंकि यहाँ पर चीजें हैं थोड़ी सी। यहाँ पर पैथोजेनेसिस में एक खास टाइप के सेल्स का जिक्र होगा, कॉन्ड्रोसाइट्स, ठीक है। आओ समझते हैं। तो क्या कह रहा है, normal adult articular cartilage. Articular cartilage मतलब होता है जो जॉइंट्स पे, जैसे जॉइंट्स जहां रहते हैं ना, आर्टिकुलेट करते हैं, उन कार्टिलेज की बात हो रही है। इज मेड अप ऑफ, ये किसके बने होते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स, यानी कि उस मैट्रिक्स, मैट्रिक्स पता है ना क्या होता है, दो सेल्स के बीच में जो पाया जाता है, ठीक है। वाटर, कोलेगन, कोलेगन फाइबर जो होते हैं अपने, proteoglycans and very small component of calcium salt, तो जनरली ये इसके बने हुए होते हैं। एंड कॉन्ड्रोसाइट, यानी कि ये कार्टिलेज, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स और कॉन्ड्रोसाइट्स, इन दो चीजों के बने हुए, समझते जाना, थोड़ा सा इसका समझाना जरूरी है, अदरवाइज इसकी पैथोजेनेसिस समझ में नहीं आएगी। The normal turnover of matrix, turnover मतलब मैट्रिक्स का बनना और टूटना, टूटेगी तो है ही, ऑब्वियसली बात, हम लगातार चल फिर रहे हैं तो वो टूटती फूटती तो रहती है, लेकिन बनना भी चाहिए। तो normal turnover of this matrix component is mediated by the chondrocyte. कौन इसको कंट्रोल कर रहा है, कॉन्ड्रोसाइट्स कंट्रोल कर रहे हैं। विच सिंथेटाइज, सिंथेसाइज है, ठीक है, synthesize these component and the proteolytic enzyme responsible for their breakdown, जो कि सिंथेसाइज करता है इसके कंपोनेंट को और उन एंजाइम्स को जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं इसके ब्रेकडाउन को। यानी कि कॉन्ड्रोसाइट दोनों चीजें बना रहा है, कार्टिलेज को बना भी रहा है, साथ साथ में ऐसे एंजाइम्स भी बनाता है जो इसको डिस्ट्रॉय करते हैं, यानी कि बैलेंस करके रखता है एक तरह से। बात समझ में आ गई।
अब chondrocytes are in turn, chondrocyte बदले में influenced by number of factor. Chondrocyte खुद जो काम कर रहे हैं, एक तरह समझ लो कि मशीन है ये, ये खुद कई सारे फैक्टर्स के द्वारा अफेक्टेड होती है, जिसमें including polypeptide, growth factor, cytokines, structural and physical stimuli and even the components of the matrix itself. तो यानी कि कॉन्ड्रोसाइट्स भी कई सारी चीजों से अफेक्टेड होती है कि क्या चीज बनाएगी कम या ज्यादा। तो ये लाइन सिर्फ जस्ट समझने के लिए, या ना याद रहे तो सिर्फ लिख सकते हो chondrocytes affected by many factors, ठीक है। अब osteoarthritis, ये देखो लाइन समझना, osteoarthritis results from the failure of chondrocytes. Chondrocyte fail हो गया, अब समझ गए होगे, जो चीज बननी चाहिए वो कम बन रही होगी, तोड़ने वाली चीज ज्यादा बन रही होगी। टू मेंटेन होम्योस्टेसिस, होम्योस्टेसिस क्या होता है पता ना अच्छे से, हम बहुत पहले डिस्कस कर चुके हैं, चीजों को बैलेंस करना। Homeostasis between synthesis and degradation, यानी कि बनाना और जो टूटना, इन दोनों में बैलेंस खत्म हो जाता है of this extra cellular matrix component, ठीक है। ये जो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स थे, इनके कंपोनेंट का बनना और टूटना बैलेंस बिगड़ जाता है। It is not known what initiate, ये नहीं पता कि इसको शुरुआत कहां से होती है। The imbalance between the degradation and the repair of cartilage, इनमें आपस में क्या होता है, डिसबैलेंस हो जाता है। तो कहीं ना कहीं ये कहानी तुमको समझ में आ गई कि अच्छा यहां से डिजीज की पैथोजेनेसिस, पैथोजेनेसिस क्या होती है, growth and development of disease, ठीक है। आगे आते हैं, तो देखो जरा यहां पर क्या हुआ है, थोड़ा सा डायग्राम दिया है। ये आर्टिकुलर कार्टिलेज बोला जाता है, सिंपल कार्टिलेज भी बोल सकते हैं हम लोग इसको, ठीक है। जॉइंट कैप्सूल जो कवरिंग देता है इसको, साइनोवियल मेम्ब्रेन, ये अंदर की मेम्ब्रेन साइनोवियल फ्लूइड को जो कवर भर के रखती है, कवर करके रखेगी। ये बोन आगे नीचे से हम सब कॉन्ड्रल भी कहते हैं, जस्ट उसके नीचे होता है। तो अब क्या हुआ यहाँ पे देखो, इस पार्ट को अगर मैं ऐसे डिवाइड करूं, ठीक है, इस पार्ट में डिस्ट्रक्टेड कार्टिलेज, ये देखो कार्टिलेज थोड़ी थोड़ी खराब हो गई है। कैप्सुलर फाइब्रोसिस, जो कैप्सूल था वो फाइब्रस हार्ड हो गया बहुत ज्यादा, ठीक है ना, फाइब्रोसिस हार्ड होना, उसका टूट फूट होना। ऑस्टियोफाइट फॉर्मेशन, इस तरह से जॉइंट का देख रहे हो एक उभार सा निकल रहा है। <laughs> साइनोवियल हाइपरप्लेजिया, जो साइनोवियल ये था हमारे पास, ये फैलती चली जा रही है। हाइपरप्लेजिया मतलब कोई चीज ग्रुप बढ़ जाना। Bone remodelling and sclerosis, bone की रिमॉडलिंग हो रही है और स्क्लेरोसिस मतलब एक तरह टूट फूट रही है। तो इस तरीके से फाइनली क्या हो रही है, यहाँ पर गड़बड़ियां शुरू हो गई। ये नॉर्मल कंडीशन है, ये osteoarthritis. तो इस तरह से पूरी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है ये, और इसको सिर्फ हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, पूरी तरीके से खत्म नहीं कर सकते। तो देखते हैं अब आगे हम लोग इसको। फिर मैंने इस, इस तरह से फ्लो चार्ट में बना के समझाने की कोशिश की है कि अगर एग्जाम में लिखने को आएगा तो कहां से कैसे लिखोगे। तो क्या कह रहे हैं, ट्रॉमा, ट्रॉमा कॉजिंग माइक्रोफ्रैक्चर और inflammation causing slight increase in enzymatic activity. Trauma होगा या इंजरी होगी, ट्रॉमा की जगह तुम लोग क्या लिख सकते हो, इंजरी लिख सकते हो।
इंजरी क्या करेगा, बहुत माइक्रो फ्रैक्चर्स होते हैं, पता भी नहीं चलते हम लोगों को, ठीक है ना, या उनसे इन्फ्लामेशन हो जाएगा, या सिंपल शब्दों में कैसे लिखोगे, इंजरी कॉजेज इन्फ्लामेशन, ठीक है, which increase enzymatic activity and allow the formation of wear particle. Wear and tear यानी तोड़ने फोड़ने वाले, which could be then engulfed by the resident macrophages. ये जो पार्टिकल वहां तोड़फोड़ करने आए हैं, वहां पर जो पहले से मैक्रोफेजेस, पता ना मैक्रोफेजेस क्या होते हैं, डिफेंस पार्टिकल होते हैं हमारी बॉडी के, ये इसको खाना शुरू कर देते हैं। पार्टिकल बने, इसने खा लिए, शुरुआत में सब कुछ ओके ओके चल रहा है। आगे आते हैं, अब क्या हुआ, एट सम पॉइंट एक समय ऐसा आएगा, the production of these wear particle, जो वियर पार्टिकल थे, जो तोड़ने वाले पार्टिकल थे, ओवरवेलम बढ़ जाएंगे बहुत ज्यादा, the ability of the system to eliminate them and they become mediator of the inflammation. ये बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, एलिमिनेट नहीं हो पाएंगे और इन्फ्लेमेशन को कॉज करेंगे, stimulating the chondrocyte to release degradative enzyme. क्योंकि अभी वियर पार्टिकल बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं तो कॉन्ड्रोसाइट को मजबूरी में डिग्रेटिव एंजाइम, ऐसे एंजाइम्स क्रिएट करने पड़ेंगे जो इसको खा के खत्म करें, ठीक है। Molecule from breakdown of collagen and proteoglycan also taken up by synovial macrophages. अब क्या होगा, जो डिग्रेटिव एंजाइम्स बढ़ रहे हैं यहां पर, तो molecule from breakdown of collagen, जो मॉलिक्यूल ब्रेकडाउन हो रहे हैं कोलेगन से और प्रोटियोग्लाइकन, ग्लाइकन से, also taken up by synovial macrophages, जो वहां के मैक्रोफेजेस है वो इनको भी ले रहे हैं। Causes release of pro inflammatory cytokines, इसकी वजह से साइटोकाइन नाम की जो एक तरह से हम लोग सेल्स हैं या केमिकल्स हैं वो रिलीज हो रहे हैं, like T N F alpha, I L one, ये साइटोकाइंस जो सेल्स होते हैं अपने, ये रिलीज हो रहे हैं। अब अल्टीमेटली क्या होगा, these cytokines can bind to chondrocyte receptor leading to further release of metalloproteinases and inhibition of type 2 collagen production, thus increasing cartilage degradation. तो यहां थोड़ा सा इसको शॉर्ट कैसे करोगे, देखो समझ लो, तुम लोग कहोगे सर आपने तो लिख दिया, याद कैसे करें, <laughs> समझो बात को, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई, वियर पार्टिकल बढ़े, मैक्रोफेज ने खा लिए, किसी एक पॉइंट पे वियर पार्टिकल ओवरवेलम कर जाएंगे the ability of the system to eliminate them, है ना, बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, सिस्टम उसे हटा नहीं पाएंगे, and they become mediator of inflammation, और इन्फ्लेमेशन कॉज करेंगे, stimulating the chondrocyte to release degradative enzyme, और उसको एंजाइम को, कॉन्ड्रोसाइट्स को स्टिमुलेट कर देंगे कि डिग्रेटिव एंजाइम को रिलीज कराएं, जो तोड़ने वाले एंजाइम होते हैं। अब यहां पे आते हैं, हम्म, ठीक है, ये डिग्रेटिव एंजाइम क्या करेंगे, ब्रेकडाउन करेंगे, molecule from breakdown of collagen and proteoglycans also taken up by synovial macrophages causes release of pro inflammatory cytokines. तो यहां पर तुम डायरेक्ट क्या कर सकते हो, आ, ठीक है, chondrocyte to release degradative enzyme, इसके बाद डायरेक्ट लिख सकते हो अगली लाइन में are release of pro inflammatory cytokines. Direct इस पॉइंट को यहां लिख सकते हो कि इसके बाद क्या होगा हमारे पास, release of pro inflammatory cytokine बढ़ जाएंगे। अब जब प्रो इंफ्लेमेटरी साइटोकाइंस या साइटोकाइंस जो बढ़ गए हैं उसकी वजह से क्या होगा, इंक्रीज, सीधा यहां के बाद साइटोकाइंस इंक्रीज कार्टिलेज डिग्रेडेशन। इस तरीके से बीच का सारा हटा दोगे, साइटोकाइन इंक्रीजेस कार्टिलेज डिग्रेडेशन। ठीक है, सिंपल एक लाइन में आ जाएगा, तो बीच के सारे पॉइंट हटा दोगे तो सिंपल एक पॉइंट में आ जाएगा। अब दिस डिसरप्शन ऑफ होम्योस्टेसिस, अब क्या होगा, होम्योस्टेसिस बिगड़ गया है, results in increased water content and decreased proteoglycans content of the extracellular matrix. अब जो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स हम लोग स्टार्टिंग में देख रहे थे, ठीक है, ये इसलिए मैंने स्टार्टिंग में समझाया था, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स जो होता है किसका बना होता है, वाटर, कोलेगन और प्रोटियोग्लाइकन वगैरह का, तो इसमें वाटर कंटेंट बढ़ जाता है और प्रोटियोग्लाइकन वाला पार्ट कम हो जाएगा। ठीक है, तो होता क्या है, वाटर कंटेंट बढ़ गया है, decrease and decrease proteoglycan, proteoglycan decrease हो गया है of the extracellular matrix, weakening of collagen network due to decrease synthesis of type two collagen, जो टाइप टू कोलेगन की वहां बात की थी वो डिक्रीज कर गया, and increase breakdown of pre existing collagen. तो, आ, इंक्रीज कार्टि-, आ, कार्टिलेज डिग्रेडेशन, इसके बाद सीधा लिख सकते हो यहां पर, हम्म, decreased synthesis of type two collagen and increase breakdown of pre existing collagen, जो पहले से मौजूद है उसका ब्रेकडाउन इंक्रीज कर जाएगा और जो डिक्रीज सिंथेसिस जो टाइप टू कोलेगन का बढ़ना, आ, बनना है वो कम हो जाएगा। Furthermore there is increase apoptosis of chondrocytes, और अल्टीमेटली कॉन्ड्रोसाइट्स की भी मौत शुरू हो जाती है, जिसको कि, जो कि बैलेंस करता है। तो फाइनली क्या हो गया हमारे पास यहां पर, osteoarthritis क्रिएट हो गया। बात समझ में आई? तो फिर कह रहा हूं बेटा, अरे ठीक है, तो फिर कह रहा हूं बिल्कुल लकीर का फकीर जो मैं हमेशा कहा करता था वो नहीं बनना है। चीजों को थोड़ा सा ट्विस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, चीजों को छोटा कर सकते हो। मैंने यहाँ करके दिखाया क्योंकि यहाँ कुछ लैंग्वेज थोड़ी सी बड़ी हो रही थी। इस तरीके से हमारी ये डिजीज ग्रो करेगी और अल्टीमेटली osteoarthritis क्रिएट करेगी। क्लियर है बातें? क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आप सबको पता है, tenderness in the affected joint. Tenderness क्या होता है? मुलायम, है ना, मुलायम हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, जो हमारे जॉइंट्स हैं वो सॉफ्ट पड़ जाते हैं। स्टिफनेस, अकड़न सी आती है, अकड़न हो गया, सॉफ्ट जॉइंट हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, अकड़न आएगी जॉइंट्स में, ठीक है। लोअर रेंज ऑफ मोशन, पूरा पूरी टांग घूमेगी नहीं इस तरीके से, अगर चलाओगे तो पूरा नहीं ऊपर चला, इतना चला रहे और बस भैया बहुत दर्द हो रहा है, ठीक है ना। तो lower range of motion. Crepitus, locking and clicking in the joints. Crepitus वही जो मैंने बताया था, हल्का हल्का जॉइंट्स में वो बाहर जैसे आने लगते हैं। और लॉकिंग एंड क्लिकिंग तुमने देखा होगा किसी के जब होता है आर्थराइटिस, चटपट जब चलता है तो कट कट की आवाज आती है।
Deformation around the bones, bones के आसपास डिफॉर्मिटीज स्टार्ट होती है, डायग्राम दिखाया था मैंने, ठीक है। और हैबर्डन एंड बाउचर्ड नोट्स, अब ये क्या चीजें हैं, ये खास तरह के नोट्स होते हैं, इसको क्या करोगे तुम लोग, गूगल पे जाकर के इमेज पर डाल दोगे, इसकी इमेज दिख जाएगी। इसी तरीके से popliteal cyst present secondary to knee, knee के पीछे की तरफ जो नी होती है हमारी, उसके पीछे की तरफ एक सिस्ट, एक गांठ जैसी बन जाती है। Hallux valgus deformity seen in the foot, foot में फुट थोड़ा सा ना ऐसा जो नॉर्मल अंगूठा अगर ऐसा रहता है ना, जैसे कि ऐसे मान लो एक पैर है, तो यही वाला अंगूठा ना कुछ ऐसा हो जाता है, तो किलविश का बन गया, ठीक है, ये अंगूठा ऐसा मुड़ सा जाता है। पिक्चर देखना, ठीक है, मेरी डायग्राम थोड़ा गंदा बन गया, तो इसकी इमेज डाल के देखोगे तो जस्ट तुम्हें याद रखना है, है ना, एक से लेके आठ जो तुमको हो पसंद वो पांच याद कर लेने हैं, ठीक है। पांच से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। नॉन फार्माकोलॉजिकल सबको पता है, है ना, पेशेंट को एजुकेट करो, सोशल सपोर्ट, भाई चल फिर नहीं पा रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम किसी को, है ना, <laughs> वही कहने लगा रहे तुम किसी काम के नहीं, काम धाम नहीं करते, तो भाई सोशल सपोर्ट होना चाहिए, एक्सरसाइज करे, वेट लॉस करे अगर ज़्यादा है तो, फिजिकल थेरेपी आती है बहुत सारी, assistive device of for ambulation, चलने फिरने के लिए कुछ डिवाइसेस आते हैं जिससे कि इंसान चलता फिरता है। अप्रोप्रिएट फुटवेयर, जो पैर होते हैं जूते वगैरह उसी हिसाब से डिजाइन करवाएं अपने। जॉइंट प्रोटेक्शन करें, occupational therapy, devices to help with activities of daily living, कुछ ऐसे डिवाइसेस आते हैं जो डेली लिविंग की एक्टिविटी में हमको सपोर्ट करते हैं, ठीक है, ठीक है। नॉन फार्माकोलॉजिकल हो गया। फार्माकोलॉजिकल में हम लोग क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम बता दूं मैं, एसिटामिनोफिन है, एनएसआईडी है, एनएसआईडी के सैलिसाइलेट है ना, सब पढ़ चुके हैं, एनएसआईडी है फर्स्ट ईयर में पढ़ रखे हैं, तो वो कोई भी लिख दोगे, सैलिसाइलेट, प्रोपियोनिक एसिड, ये क्या है, फ्लर, फ्लरबीप्रोफेन, ठीक है। अच्छा ये उसी का एग्जाम्पल है, ये नहीं है। Then acetic acid, then oxicams, ठीक है ना, तो ये एनएसआईडी के वो आ गए। Then cyclooxygenase inhibitor, COX, opiate, tramadol, tramadol तो काफी लोगों ने सुना होगा, टॉपिकल एजेंट्स आते हैं, ग्लूकोसामाइन आ गया। तो ये तमाम इसके अंदर क्या है जो चीजें हैं, मेनली क्या है, पेन किलर, इन्फ्लेमेशन को रोकने के लिए होता है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा तुम कहो कि चीज़ें ठीक हो जाती हैं, वैसे हाँ चीज़ों को हम कंट्रोल कर लेते हैं, थोड़ी देर रोक लेते हैं, बट ये धीरे धीरे बढ़ती ही रहती है, ठीक है। तो तमाम ये क्या है, मेडिसिन हैं जिनका हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा टफ नहीं था, सिर्फ थोड़ी सी पैथोजेनेसिस इसमें समझनी थी। और ये अपना छोटू मोटू सा चैप्टर, सॉरी लेक्चर फिनिश होता है। लेक्चर आई थिंक यार चैप्टर भी खत्म हो गया अपना, दो ही पार्ट थे इसके अंदर, ठीक है ना। तो बेटा करना क्या है, क्या करना है, हाँ सुना मैंने, रिवाइज करना है, ठीक है ना, रिवाइज करते रहना है। प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल कर लें, और पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। बाद बाकी अपना ये ऐप है, इसकी हेल्प ले सकते हो। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.